Ranjana sweet kitchen में आपका स्वागत है। तो आज रंजना किचन में बना है रवे के sandwich, तो बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। एक बार बनाएंगे ना तो बार बार बनाएंगे। तो देखिए, अगर घर में ब्रेड ना हो और sandwich खाने का मन हो तो रवे से भी बना सकते हैं। तो ये कैसे बनाए हैं तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं। तो ये सब हमें चाहिए। अभी हमने थोड़ा सा दही ले लिया है और थोड़ा सा रवा, उसको मिक्स कर लेंगे। अच्छा सा गोल बना देंगे, ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं बनाना है। अच्छे से थोड़ा पानी डाल के मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट का रेस्ट दे देंगे। और रेस्ट के बाद देखिए रवा थोड़ा पानी सोख लेती है ना, तो स्वाद अनुसार डालेंगे नमक और हल्का सा पानी डाल के फिर से इसको हम थोड़ा सा पतला घोल बना देंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं। अभी हम डोसे का तवा लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा तेल या घी लगा लेंगे और गोल को डाल देंगे और थोड़ा जाड़ा सा डोसा बनाएंगे। एकदम पतला नहीं बनाना है, जाड़ा बनाना है, देख सकते हैं। अभी हम इसको पलट लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोनों तरफ से हमने अच्छे से इसको सेक लिया है। एक तरफ से हल्का बाकी है तो चलेगा, क्योंकि ये फिर से गर्म होने वाला है। अभी हम टमाटर सॉस लगा के फैला देंगे और ये नारियल की चटनी है, इसको भी फैला लेंगे। ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स दोनों को डाल देंगे। बहुत ही स्वादिष्ट sandwich बनने वाले हैं। वीडियो एंड तक देखते रहिए। और ये है आलू का मसाला, इसको हम आधे में फैला देंगे। और अभी टमाटर, काकड़ी और प्याज अच्छे से रख देंगे। फिर ऊपर से चीज़ डालेंगे। इतना खाने में टेस्टी था कि मैं क्या बताऊँ। जब आप बनाओगे, खाओगे, फिर कमेंट करके मुझे बताना कि कैसे बने थे। और वीडियो में एंड तक बने रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर से हरी वाली चटनी, थोड़ा सा टमाटर सॉस, और अभी इसको हम कर देंगे फोल्ड। अभी हम इसको डालेंगे टोस्टर में। आप चाहे तो इसको तवे पे भी बना सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ये रवे के डोसे आप ज़रूर बना के देखना और फिर मुझे कमेंट करके बताना। और हमारे चैनल पे जाइए, लॉन्ग वीडियो देख देखिए कौन सी अच्छी लगी है तो वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो देखिए अभी हमारा रवे का sandwich बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही अच्छे बने हैं। अभी हम इसको निकाल लेंगे।
और ये सर्व करने के लिए तैयार है। इसको अभी हम काट लेंगे। एक अच्छे से चाकू से काटिए। हमारे चाकू थोड़े कम धारदार है, इसके लिए थोड़ा टाइम लग जाता है। तो देखिए बहुत ही स्वादिष्ट sandwich बने हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं आपको कर रही हूँ टमाटर सॉस और हरी चटनी के साथ इसको सर्व कर रही हूँ। तो बहुत ही स्वादिष्ट sandwich बने हैं, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसे बने हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर और लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।